हमारे साथ हैं, हम उनसे निवेदन करेंगे संबोधन के लिए नमस्टार आप सभी को साथवे अंतराष्टिय योग दिवस की बहुत बहुत शुप कामना है आज जब पूरा विश्व कोरोना महामारी का मुकाबला कर रहा है तो योग उमीद के किरन भी बना हुआ है दो बरसे दुनिया भर के देशों में और भारत में बले ही बड़ा सार्वजनी कारकम आयोजित नहीं हुआ हो लेकिन योग दिवस के प्रति उत्सा जराब ही कम नहीं हुआ है कोरोना के बावजूद इस बार की योग दिवस की थीम योगा फर वेलनेस ने करोणों लोगों में योग के प्रति उत्सा को और भी बढ़ाया है मैं आज योग दिवस पर ये कामना करता हूँ कि हर देश, हर समाज और हर व्यक्ति स्वस्त हो सब एक साथ मिलकर एक दूसरे की ताकत बने साथियों हमारे रुश्यों मुनियों ने योग के लिए समत्वम योग उच्चते ये परिभाशा दे थी उन्होंने सुख दुख में समान रहने सईयम को एक तरह से योग का परामिटर बनाया था आज इस वैश्विक त्रास्थी में योग ने इसे साबित करके दिखाया है कोरोना के इन डेड वर्षों में भारत समेथ कितने ही देशों ने बड़े संकट का सामना किया है साथियों दुनिया के अधिकाव देशों के लिए योग दिवस को उनका सदियों पुराना सांसकृतिक परवन नहीं है इस मुश्किल समय में इतनी परिशानी में लोग इसे आसाने से भूल सकते थे इसके उपेक्षा कर सकते थे लेकिन इसके विपरित लोगों में योग का उच्छा और बड़ा है योग से प्रेम बड़ा है पिछले डेड़ सालों में दुनिया के कोने कोने में लाखों नए योग साधक बने हैं योग क्या जो पहला परियाए सैयम और अनुशाशन को कहा गया है सब उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी कर रहे हैं साथियों जब करोना के अद्रिश्य वायरस से और इस अद्रिश्य वायरस ने दुनिया में जब दस्तक दी थी तब कोई भी देश साधनों से सामर्त से और मानसिक अबस्ता से इसके लिए तैयार नहीं था हम सभी ने देखा है डॉक्टर से बात करता हूँ तो मुझे बताते हैं कि कोरोना के खिलाब लड़ाई में उन्होंने योग को भी अपना सुरक्षा कबच बनाया डॉक्टरों ने योग से खुद को भी मजबूत किया और अपने मरीजों को जल्दी स्वस्थ करने में इसका उत्योग भी किया और आज अस्पतालों से इसी कितनी इस तस्वीर आती है जहां डॉक्टर्स, नर्सेज, मरीजों को योग सिखा रहे है तो कहीं मरीज अपना अनुभव साजा कर रहे है प्रानायम, अनुलोम, बिलोम जैसे ब्रिटिंग एक्सरसाइज यह हमारे रेस्पिरेट्रिस सिस्टिम को कितनी ताकत मिलती है यह भी दुनिया के विशसग्य खुद बता रहे है साथियों, महान तमिल संत स्री तिरुबलुबर्द जी ने कहा नोई नाड़ी, नोई मुद्दल नाड़ी हदू तनिकुम वाय नाड़ी वाय पच्चयल अरफात, अगर कोई बिमारी है तो उसे डायोगनाईज करो उसकी जड़ तक जाओ बिमारी की वज़े क्या है यह पता करो फिर उसका इलाज सुदिश्शित करो योग यही रास्ता दिखाता है आज मेडिकल साइंस भी उपचार के साथ साथ हीलिंग पर भी उतना ही बल देता है और योग हीलिंग प्रोसेस में उपकारक है मुझे संतोष है कि आज योग के इस पहलू पर दुनिया भर्व है के विशेसग्यव अनेक प्रकार के साइंटिफिक रिसल्ट भी कर रहे है उस पर काम कर रहे है साथियों कोरोना काल में योग से हमारे शरीर को होने वाले फाइदों पर हमारी इम्मुनिटी पर पढ़ने वाले सकारात्मक प्रभावों पर कई स्टडीज हो रही है आजकल हम देखते हैं कई स्कुरों में ओनलाइन ट्लासिज की सुरुवात में दस पंदरा मिनिट बच्चों को योग प्रानायम कराया जा रहा है ये कुरोना से मुकाबले के लिए भी बच्चों की शारिक रूप में तैयारी कर रहा है साथियों भारत के रूशियों ने हमें सिखाया है ब्यायामात लबते स्वास्तम दिर्ग आयुशं बलं सुखं आरोग्यम परमंभाग्यम स्वास्तम सरवार्त साधनम अर्थात योग्य व्यायाम से हमें अच्छा स्वास्त मिलता है सामर्थ मिलता है और लंबा सुखी जीवन मिलता है हमारे लिए स्वास्त ही सबसे बड़ा भाग्य है और अच्छा स्वास्त ही सभी सफलताओं का माध्यम है भारत के रूशियों ने भारत ने जब भी स्वास्त की बात की है तो इसका मतलब केवल केवल सारीरिक स्वास्त नहीं रहा है इसलिए योग में फीजिकल हेल्थ के साथ साथ मेंटल हेल्थ पर इतना जोड़ दिया गया है जब हम प्रायम करते हैं ध्यान करते हैं दूसरी योगिक क्रियाय करते हैं तो हम अपनी अंतर चेतना को अनुभव करते हैं योग से हमें ये अनुभव होता है कि हमारी विचार शक्ती हमारा आंतरिक सामर्थ इतना ज़्यादा है कि दुनिया की कोई परेशानी कोई भी नेगिटिविटी हमें तोड नहीं सकती योग हमें स्ट्रेश से स्ट्रेंथ की और और नेगिटिविटी से क्रियेटिविटी का रास्ता दिखाता है योग हमें अवसात से अमंग और प्रमात से प्रसात तक ले जाता है Friends, yoga tells us that so many problems might be out there, but we have infinite solution within ourselves. We are the biggest source of energy in our universe. We do not realize this energy because of the many divisions that exist at times. The lives of people exist in silos. These divisions reflect in the overall personality as well. The shift from silos to union is yoga. A proven way to experience a realization of oneness is yoga. I am reminded of the verse of the great Gurudev Tagore who said, and I quote, The meaning of ourself is not to be found in its separateness from God and others, but in the ceaseless realization of yoga, of union, unquote. The mantra of Vasudev Kutum Kam, which India has followed since ages, is now finding global acceptance. We all are praying for each other's well-being. If there are threats to humanity, yoga often gives us a way of holistic health. Yoga also gives us a happier way of life. I am sure yoga will continue playing its preventive as well as positive role in health care of masses. इस्तियों, जब भारत ने युनाइटेड नेशन्स में अंतराश्य योग दिवस का प्रस्ताव रखा था, तो उसके पीछे यही भावना थी, कि ये योग विज्ञान पूरे विश्व के लिए सुलब हो. आज इस दिशा में भारत ने युनाइटेड नेशन्स दबली विच्व के साथ मिलकर एक और महत्वपुन कदम उठाया है. अब विश्व को एम योगा, एम योगा एप की शक्ति मिलने जा रही है. इस एप में कॉमन योगा प्रोटोकॉल के आधार पर योग प्रसिक्षन के कई वीडियोज दुनिया की अलग अलग भाशाओं में उपलब्द होंगे. ये आधुनिक टेक्नोलोजी और प्राचिन विज्ञान के फ्यूजन का भी एक बहत्रिन उधारन है. मुझे पूरा विश्वास है एम योगा एप योग का विस्तार दुनिया भर में करने और वन वर्ल्ड वन हेल्थ के प्रयासों को सफल बनाने में बड़ी भूमी का निभाएगा. साथियों गीता में कहां गया है? तम बिद्धा दुख संयोध वियोगम योग संगित्तम अर्थात दूखों से वियोग को मुक्ति को ही योग कहते हैं. सब को साथ लेकर चलने वाली मानवता कि ये योग यात्रा हमें ऐसे ही अनवरत आगे बढ़ा दी है. चाहे कोई भी स्थान हो, कोई भी परिस्तिती हो, कोई भी आयू हो, हर एक के लिए योग के पास कोईने कोई समाधान जरूर है. आज विश्व में योग के प्रती, जिग्यासा रखने वालों के संग्या बहुत बढ़ रही है. देश विदेश में योग प्रतिष्ठानों के संग्या में भी बृद्धी हो रही हैं. ऐसे में योग का जो मुल्भुत तत्व ग्यान है, मुल्भुत सिध्धान है, उसको कायम रखते हुए, योग जन जन तक पहुँचे, अभिरत पहुँचे, निरंतर पहुँचे, ये कार्य आवशक है। और ये कार्य योग से जुड़े लोगों को, योग के आचारियों को, योग के प्रचारकों को साथ मिलकल करना चाहिए. हमें खुद भी योग का संकल्प लेना है, और अपनों को भी इस संकल्प से जोड़ना है। योग से सही योग तक का ये मंत्र हमें एक नए भविश्य का मार्ण दिखाएगा, मानवता को ससक्त करेगा। इनी शुब कामनाओं के साथ आज आंतराष्टे योग दिवस पर पूरी मानव जात को, आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाओं, बहुत बहुत धन्यवाद। झाल झाल